Hello friends, welcome to Ranjan institute. आज के इस lecture में हम टू GATE 2001 के process control के सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए एक टेबल दिया गया है, यहाँ पे हॉट जंक्शन का टेम्परेचर है इस रो में और यहाँ पे ईएमएफ जनरेटेड है, ठीक है। और कोल्ड जंक्शन कितने पे है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे है, ठीक है। अब क्या चेंज किया जाता है कि हॉट जंक्शन जो का थर्मोकपल प्लेस किया जाता है 80 डिग्री सेंटीग्रेड पे और कोल्ड जंक्शन का फ्रेंड्स 20 जंक्शन पे 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे कोल्ड जंक्शन का प्लेस किया जाता है। तो what is EMF generated of thermocouple पूछा जा रहा है। अच्छा, एक चीज़ आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि EMF generated is proportional to delta T होता है फ्रेंड्स, मतलब EMF proportional to T H minus T C, ठीक है। तो EMF generated will be K T H minus T C, ठीक है। मतलब टेम्परेचर डिफरेंस के प्रोपोर्शनल होता है आपका क्या ईएमएफ जनरेटेड। तो इस टेबल से आप ध्यान से देखिए, ठीक है। ये पहले ही दे दिया कि कोल्ड जंक्शन का टेम्परेचर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, तो हॉट जंक्शन का जब हम 80 पे रखेंगे और कोल्ड जंक्शन जीरो है तो हमारा ईएमएफ जनरेटेड कितना है 3.62, मतलब आपका डेल्टा टी कितना है 80, ठीक है। अब क्या किया जाता है फ्रेंड्स, कोल्ड जंक्शन को 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे पुट किया जाता है। तो 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे पुट किया जाता है तो इस बार इसके बीच का जो डिफरेंस होगा वो कितना होगा, 20 minus eighty, delta T will be 60। तो ईएमएफ जनरेटेड जो होगा फ्रेंड्स वो 60 के अराउंड रहेगा, 60 टेम्परेचर डिफरेंस के अराउंड रहेगा। तो 60 टेम्परेचर डिफरेंस कब आएगा, जब कोल्ड जंक्शन जीरो है और हॉट जंक्शन 60 है, तो उस समय ईएमएफ जनरेटेड कितना है three two point four three, तो इसका 2.43 आंसर हो जाएगा। समझ गए ना कि 2.43 मिली वोल्ट ये पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होगा अगर आप कोल्ड और हॉट जंक्शन के टेम्परेचर को या तो जीरो और 60 कर दीजिए, कोल्ड को जीरो हॉट को 60, या कोल्ड को 20 हॉट को 80, तब भी आपका सेम पोटेंशियल ही जनरेट होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे टेम्परेचर डिफरेंस 60, यहाँ पे भी टेम्परेचर डिफरेंस 60। आप चाहें तो इसको 100 160 भी रख देंगे तब भी कोई डिफरेंस नहीं आएगा, EMF generated will be same friends.
नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। यहाँ पे हमें आउटपुट रिस्पॉन्स दिया गया है इस क्वेश्चन में Y T is equal to one plus two T, और स्टीडी स्टेट पे वाई की वैल्यू वन थी, इनपुट की वैल्यू वन थी, लेकिन इसमें एक स्टेप चेंज किया जाता है, अब वन से टू कर दिया जाता है। तो जो एक्स टी है फ्रेंड्स वो कितना है, वन बाई कैपिटल एक्स लिख रहा हूँ, वन जो एक्स टी होगा डेविएशन वेरिएबल के फॉर्म में, यूनिट स्टेप चेंज हुआ हो, है ना फ्रेंड्स, तो ये सिंपली वन है, तो एक्स एस इनपुट का transfer function one by S हो जाएगा, ठीक है, ये आपने डिड्यूस कर लिया। उसके बाद देखिए आपका वाई टी दिया है वन प्लस टू टी, तो लैपलास ट्रांसफॉर्म निकाल लेंगे, तो वन क्या है, one by S and two T two by S square. अब यहाँ से एस कॉमन ले लेंगे तो one plus two by S बचेगा। अब ये वन बाई एस अभी हमने निकाला क्या है, इनपुट का ट्रांसफर फंक्शन, तो इसको एक्स एस लिख सकते हैं, तो Y S by X S C क्या हो जाएगा, ट्रांसफर फंक्शन, और यही हमें फाइंड आउट करना है कि transfer function of the process, तो हो जाएगा one plus two by S friends. Third question देख लीजिए, ये इक्वल परसेंटेज वॉल्व का जो कैरेक्टरिस्टिक है वो किस इक्वेशन से गवर्न होता है, ये भी आप कफनर में देख लीजिए। D Q by D X is equal to K Q, क्योंकि D Q by D X is proportional to Q होता है, ठीक है, इसलिए ये रिलेशन होल्ड करता है फ्रेंड्स। और ये फाइनल जो इस इक्वेशन से हमारा जो फाइनल हमारा फॉर्मूला बन के आता है Q is equal to Q naught E के पावर बीटा एक्स, ये हमें याद रखना है, कई सारे क्वेश्चन में हमें इस फॉर्मूले की ज़रूरत पड़ती है फ्रेंड्स, ठीक है। फोर्थ है हमारा कि हमें पीआईडी कंट्रोलर का ट्रांसफर फंक्शन दिया गया है, ठीक है, तो हमें मैग्नीट्यूड रेशियो फाइंड आउट करना है फ्रेंड्स कंट्रोलर का। मैग्नीट्यूड रेशियो नहीं, frequency at which magnitude ratio is one, ऐसी फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करना है जिसपे कि इस कंट्रोलर के लिए मैग्नीट्यूड रेशियो वन हो जाए फ्रेंड्स, ठीक है। तो चलिए हम देख लेंगे अभी कि मैग्नीट्यूड रेशियो है क्या। एम्पलीट्यूड रेशियो और मैग्नीट्यूड रेशियो में बहुत लोगों को कंफ्यूजन रहता है, उस कंफ्यूजन को भी आज मैं दूर करूंगा। सबसे पहले हमने ट्रांसफर फंक्शन लिख लिया। अब जब भी हमें एम्पलीट्यूड रेशियो या मैग्नीट्यूड रेशियो को निकालना होगा तो हम एस की जगह पे आई ओमेगा रख देंगे। तो इस इक्वेशन में पूरा हमने आई ओमेगा पुट कर, पुट कर दिया। अब इस को हमें कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्म में रखना है। तो कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्म में रखेंगे तो point two omega minus two by omega I. तो इस तरीके से ये कॉम्प्लेक्स नंबर हमें मिल गया, ठीक है। अब देखिए जो एम्पलीट्यूड रेशियो है friends, magnitude ratio is amplitude ratio by K. K जहाँ पे क्या है, स्टीडी स्टेट गेन है, के स्टीडी स्टेट गेन है। तो हमेशा amplitude ratio K into magnitude ratio होता है, ये आप याद कर लीजिए, ठीक है। तो अब हमें एम्पलीट्यूड रेशियो निकालना है, तो वो क्या करेंगे, mod of G I omega निकालेंगे और mod of G I omega निकाल के उसको हम वन कर देंगे, क्योंकि एम्पलीट्यूड मैग्नीट्यूड रेशियो वन बोला है ना, मैग्नीट्यूड रेशियो वन है। एक्चुअली देखिए इस पीआईडी कंट्रोलर में जो के की वैल्यू है, पीआईडी कंट्रोलर क्या होता है, K P one plus one by tau I S plus tau D S. तो यहाँ पे देखिए कंपेयर करेंगे तो के पी यहाँ पे क्या है, वन है। तो मैग्नीट्यूड रेशियो एम्पलीट्यूड रेशियो दोनों इक्वल होगा और इस क्वेश्चन में हमें इसको इक्वल टू वन करना है फ्रिक्वेंसी को फाइंड आउट करने के लिए। तो यहाँ से हमने कैलकुलेट किया तो ओमेगा आ जाएगा रूट टेन। अब चूंकि ऑप्शन में इस फॉर्म में दिया नहीं है तो जिस फॉर्म में दिया है वो हम कन्वर्ट कर लेंगे। तो दस को omega square is equal to ten को हम इस तरीके से कन्वर्ट करके ये हम लिख देंगे और इसी फॉर्म में दिया है तो हमारा ten D option correct option हो जाएगा। फिफ्थ है फ्रेंड्स, यहाँ पे एक कंट्रोल सिस्टम दिया गया है, इसका डायग्राम है। ये एक कंट्रोलर है K C two proportional controller, final control element का ट्रांसफर फंक्शन टू है और ये सेट पॉइंट एच एस पी और ये आउटपुट एच और यहाँ डिस्टर्बेंसेस डी और प्रोसेस का transfer function one by two S है और मेजरिंग एलिमेंट का ट्रांसफर फंक्शन वन है फ्रेंड्स, ठीक है। तो हमें का, इस क्वेश्चन में बताया गया है कि इसमें सेट पॉइंट में स्टेप चेंज किया जा रहा है, तो हमें ऑफसेट बताना है फ्रेंड। तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन निकालना पड़ेगा, किसके बीच, एच एस पी और एच के बीच, ठीक है। तो चलिए हम क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन हम पहले निकालते हैं एच एस पी और एच पी के बीच। तो हम क्या करेंगे कि सारे ट्रांसफर फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे जो कि एच और एच एस पी के बीच में है। तो उस मल्टीप्लिकेशन को हम यहाँ पे न्यूमरेटर में लिखे हैं और one plus open loop transfer function यहाँ पे लिखना है। तो ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन क्या है, सारे ट्रांसफर फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन, तो वो भी हम यहाँ पे लिख दिए। तो यहाँ से देखिए H S by H S P एक फर्स्ट ऑर्डर टाइप का हमारा ट्रांसफर फंक्शन आता है। अब यूनिट स्टेप चेंज किया जाता है एच एस पी में, तो एच एस कितना हो जाएगा, one by S into this, ठीक है। ऑफसेट निकालना है तो ऑफसेट सिंपली क्या होता है, सेट पॉइंट का इन्फिनिटी पे वैल्यू और एच का आउटपुट का इन्फिनिटी पे वैल्यू। तो ये यूनिट स्टेप चेंज था तो ये तो वन हो जाएगा, और ये एच इन्फिनिटी हम फाइनल वैल्यू थ्योरम से निकालेंगे। उसके लिए क्या करेंगे, एच एस में हम एस का मल्टीप्लाई कर देंगे और एस टेंड्स टू जीरो कर देंगे, तो यहाँ से फाइनल वैल्यू भी इसका क्या है, वन ही आ जाएगा। तो वन माइनस वन हमारा ऑफसेट यहाँ पे जीरो हो जाएगा फ्रेंड्स। तो देखिए ये इंटीग्रेटिंग या प्योर कैपेसिटी प्रोसेस के लिए अगर हम प्रोपोर्शनल कंट्रोलर का यूज करेंगे तो ये ऑफसेट हमारा जीरो हो जाए होता है, ठीक है। जनरली अगर यहाँ पे अगर फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम होता तो ऑफसेट यहाँ पे जीरो नहीं होता। तो ऑब्जेक्टिव में भी आपसे पूछा जा सकता है कि प्योर कैपेसिटी सिस्टम को अगर हम प्रोपोर्शनल कंट्रोलर से कंट्रोल करेंगे तो ऑफसेट क्या होगा। तो ये आपको याद रखने की भी चीज़ है अगर आप टाइम को बचाना चाहते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यहाँ पे दो फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम, ठीक है, सीरीज में लगाए गए हैं, तो हमें डैम्पिंग रेशियो या डैम्पिंग फैक्टर निकालना है रिजल्टेंट सेकेंड ऑर्डर सिस्टम के लिए। तो देखिए जी एस यहाँ पे दो फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा ये वाला टर्म आएगा यहाँ पे, इस तरीके से हमारा ट्रांसफर फंक्शन आएगा। हम इसको कंपेयर करेंगे किससे, सेकेंड ऑर्डर सिस्टम से कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए टाउ स्क्वायर कितना हो जाएगा, टाउ वन टाउ टू, और टू टाउ जीटा कितना हो जाएगा, टू टाउ जीटा कितना हो जाएगा, tau one plus tau two. तो टाउ कितना हो जाएगा रूट में टाउ वन टाउ टू, और यहाँ पे जीटा कितना हो जाएगा, tau one plus tau two upon two root tau one tau two, ठीक है। अब क्या है, जीटा माइनस वन, हम इसमें माइनस वन से सब्सट्रैक्ट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, tau one plus tau two और minus two root tau one tau two by two root tau one tau two. अब इस क्वांटिटी को हम root tau one minus root tau two का होल स्क्वायर रख देंगे। तो अब इस क्वांटिटी को ध्यान से आप समझिए, न्यूमरेटर को सबसे पहले समझिए। न्यूमरेटर क्या है, एक स्क्वायर है, इसका मतलब ये न्यूमरेटर हमेशा ग्रेटर देन जीरो रहेगा। और डिनोमिनेटर क्या है, स्क्वायर रूट है, तो स्क्वायर रूट भी हमेशा ग्रेटर देन जीरो ही होता है। तो ये पूरा का पूरा टर्म ग्रेटर देन जीरो होगा। इसका मतलब zeta minus one should be greater than zero, तो zeta is greater than one. तो जब भी जीटा ग्रेटर देन वन होगा तो आपका क्या होगा, ओवर डैम्प्ड रिस्पॉन्स होगा। और यहाँ पे ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सेवेंथ क्वेश्चन ले लेते हैं फ्रेंड्स हम। इस क्वेश्चन को हम लोग ध्यान से पढ़ेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसमें थोड़ा सा टाइम भी लगेगा, तो पेशेंस के साथ इसको देखिए, काफ़ी कंसेप्ट इसमें क्लियर होने जा रहा है इस क्वेश्चन को हमें देखने के बाद। तो इस क्वेश्चन में हॉट जंक्शन एक थर्मोकपल का दिया गया है, किस नेचर का है, फर्स्ट ऑर्डर टाइप का रिस्पॉन्स शो करता है विद टाइम कांस्टेंट टाउ, ठीक है। उसके बाद क्या किया गया कि इनिशियली ये हॉट जंक्शन 30 डिग्री सेंटीग्रेड पे था, ठीक है। तो इनिशियली स्टेडी स्टेट पे ये 30 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा, ठीक है। और अब उसे क्या किया जाता है, थर्मामीटर के हॉट जंक्शन, थर्मामीटर नहीं सॉरी, थर्मोकपल के हॉट जंक्शन को अब 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे रख दिया जाता है। तो देखिए इसी इस तरीके से कौन सा इनपुट दिया गया है, स्टेप इनपुट दिया गया ना फ्रेंड। देखिए जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, जीरो टाइम पे ये 30 डिग्री सेंटीग्रेड पे था आपका हॉट जंक्शन, उसके बाद जीरो के बाद 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे रख दिया गया। ये इनपुट डायग्राम हम ड्रॉ कर रहे हैं। उसके बाद लेकिन क्या होता है friends, at T is equal to two minute, जैसे ही दो मिनट लैप्स हो जाता है, अगेन हॉट जंक्शन को फिर से 30 डिग्री सेंटीग्रेड पे ला दिया जाता है। तो फिर से ये जो स्टेप इनपुट था अब फिर से उसको 30 डिग्री सेंटीग्रेड पे ही ला दिया। तो इस टाइप का फंक्शन किस टाइप का इनपुट है, पल्स इनपुट है फ्रेंड्स। ये किस टाइप का इनपुट है, पल्स इनपुट है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि पहले देख लेते हैं कि और इंफॉर्मेशन क्या इसमें दिया गया है, ठीक है। तो अब ये जो भी टेम्परेचर थर्मोकपल का इंडिकेट कर रहा है उसको हम लॉक करते गए और इन हम फाइंड क्या किए कि D T by T D T मतलब change of temperature with respect to time कितना है, minus two point five degree centigrade per minute at T is equal to two plus minute. Two plus क्यों दिया है ये आपको समझना है, अभी मैं समझा दूंगा। अभी अभी क्या आप मान के चलिए कि चलिए हमें टू प्लस पे निकालना है, लेकिन हम समझाएंगे कि यहाँ पे प्लस क्यों लिखा गया है, विदाउट प्लस क्यों नहीं लिखा गया है या माइनस क्यों नहीं लिखा गया है, ठीक है। अब इसमें पूछा जा रहा है is this data is sufficient to calculate the time constant of thermocouple, if so suggest the procedure to calculate the time constant. चलिए तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे कि ये जो भी इनपुट है इसका लैप्लास ट्रांसफॉर्म निकालेंगे। तो सबसे पहले हम डेविएशन वेरिएबल के फॉर्म में लिखेंगे। तो ये देखिए स्मॉल एक्स टी है नॉर्मल वेरिएबल, और हम उसको कैपिटल एक्स टी के फॉर्म में रखेंगे तो स्टीडी स्टेट वैल्यू को हम सब्सट्रैक्ट कर देंगे, तो तब ये हमारा डेविएशन वेरिएबल के फॉर्म में आ जाएगा। अब हमें इसका लैप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना है तो जीरो से infinity capital X T E power minus S T D T. अब देखिए ये क्या है, एक्स टी क्या है, सेवेंटी, ठीक है, थर्टी, थर्टी हट। अब चलिए यहाँ पे मैं कंफ्यूज ना हो इसके लिए कैपिटल एक्स का भी डायग्राम ड्रॉ कर देता हूँ। तो ये कैपिटल एक्स टी है, यहाँ t is equal to zero और t is equal to two minute. तो ये कैपिटल एस टी यहाँ सेवेंटी है, हंड्रेड ना होके सेवेंटी, थर्टी इसमें से सब्सट्रैक्ट हो जाएगा। तो देखिए सेवेंटी हो जाएगा एक्स टी, जो कि ये कांस्टेंट है इसलिए इंटीग्रेशन से बाहर आ गया। अब इधर भी जीरो है फंक्शन की वैल्यू, इधर भी फंक्शन की वैल्यू जीरो है, तो फंक्शन की वैल्यू सेवेंटी है कितने के बीच में, जीरो टू टू, तो जीरो टू टू हमने रख दिया, तो हमारा लैपलास ट्रांसफॉर्म करके ये इनपुट का हमारा ट्रा, ट्रांसफर फंक्शन आ गया इनपुट के लिए, ठीक है। अब आउटपुट क्या है, देखिए फर्स्ट ऑर्डर टाइप का सिस्टम है, तो यहाँ tau S plus one, K P यहाँ पे वन होता है। जब भी हम टेम्परेचर टू टेम्परेचर ट्रांसफॉर्मेशन कर रहे हैं ना, तो के पी यहाँ पे जीरो है, मतलब इनपुट भी टेम्परेचर में है, आउटपुट भी टेम्परेचर में है, तो इसलिए यहाँ पे के पी वन है। स्टैंडर्ड जो है थर्मोकपल या थर्मोमीटर का स्टैंडर्ड जो ट्रांसफर फंक्शन होता है one by tau S plus one होता है। तो ये आपका आ गया। यहाँ पे आपने वाई एस में मल्टीप्लाई कर दिया, एक्सेस का मल्टीप्लाई कर दिया इसमें, तो वाई एस आ गया। तो हमारा वाई एस ये पूरा फंक्शन आ गया। अब हमें वाई टी निकालना है तो इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म निकालना पड़ेगा, तो ये हमारा वाई टी हो गया, ठीक है। अब क्वेश्चन में दिया गया था friends d y t by d t निकालने की बात हो रही थी कि d y by d t कितना है, माइनस टू पॉइंट फाइव। तो अब d y by d t कर देंगे, यहाँ वाई की जगह पे कैपिटल टी भी आप रख सकते हैं, जो भी आपका कन्वीनियंस लगे। वाई वैसे नॉर्मली आउटपुट के लिए बोला जाता है, इसलिए हमने वाई ही रख दिया। तो डिफ्रेंसिएशन करने के बाद फ्रेंड्स ये आ गया, ठीक है। और इसकी वैल्यू कितनी है, माइनस टू पॉइंट फाइव। अब ये सारी वैल्यू रखने के बाद देखिए इस टाइप का एक इक्वेशन बन जाएगा, जो कि एक ट्रांसेंडेंटल इक्वेशन है। इसको सॉल्व करना एल्जेब्रिक मेथड से पॉसिबल नहीं है। इसको सॉल्व करने के लिए हमें न्यूमेरिक मेथड का यूज करना पड़ेगा, जैसे कि न्यूटन रैमसन मेथड। और जब हमने सॉल्व किया तो टाउ हमारा आ गया point zero three five seven. चलिए मैं बता देता हूँ कि न्यूटन रैप्सन से आप कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले सिंप्लिसिटी के लिए तो आप वन बाई टाउ को एक्स रख दीजिए, तो ये हो जाएगा ई के पावर माइनस टू एक्स, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, पॉइंट थ्री तो ये आपका ट्रांसेंडेंटल इक्वेशन अब सिंपल आ गया। इसको बड़े ही आसानी से आप न्यूटन रैप्सन मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। आप सॉल्व करके बताइए कि कमेंट बॉक्स में लिखिए, इनिशियल आप गेस ले लीजिए x naught is equal to one और देखिए कि आप सॉल्व कर पाते हैं या नहीं, ठीक है। अच्छा, तो इस तरीके से हमने देखा कि ये हमारा टाउ आ गया और जो क्वेश्चन में हमारा पूछ रहा था कि डेटा सफिशियंट है नहीं, तो डेटा सफिशियंट है और प्रोसीजर भी हमें पता चल गया टाउ को फाइंड आउट करने का। अच्छा, अब आप देखिए, अब ये डाउट हम क्लियर करते हैं कि plus two minus two, two minus भी रखा जा सकता था, इधर प्लस भी रखा जा सकता था और बिना प्लस माइनस के भी रखा जा सकता था, ठीक है। तो जब भी हमारा इस टाइप का पल्स इनपुट होता है फ्रेंड्स, तो आउटपुट जो रिस्पॉन्स है ना वो अब हम ड्रॉ करेंगे टी टी, ठीक है, विद टाइम। तो देखिए जब जीरो पे हमने चेंज किया, थर्टी से हंड्रेड जब ले गए हॉट जंक्शन के टेम्परेचर को, तो अब टेम्परेचर राइज होना शुरू होगा, ठीक है। कब तक राइज करेगा? टू तक राइज करेगा। क्यों? क्योंकि देखिए जब आपने एक स्टेप दिया ना, मतलब थ्री थर्टी से हंड्रेड दिया, तो इस सिस्टम को क्या लगा कि ये यूनिट एक स्टेप चेंज दिया गया है। तो स्टेप चेंज हमारा क्या होता है बताइए? स्टेप चेंज का रिस्पॉन्स का कर्व कुछ इस टाइप से होता है ना। अब टू सेकेंड्स के बाद ही पता चलेगा कि ये स्टेप चेंज नहीं था, ये पल्स चेंज था। ध्यान से मेरी बात को आप सोचिए कि जीरो टू टू सेकेंड तक ही सिस्टम को पता चलेगा क्या कि ये जो चेंज दिया गया है ये एक स्टेप चेंज है, तो स्टेप चेंज ऐसा ये आउटपुट देगा। टू सेकेंड के बाद ही पता चलेगा कि अरे भाई ये तो स्टेप चेंज नहीं है, ये पल्स चेंज है, मतलब अब टेम्परेचर फिर से जीरो का आ, जीरो होने वाला है, मतलब डेविएशन वेरिएबल, डेविएशन टेम्परेचर फिर से जीरो होने वाला है। तो उसके बाद क्या होगा कि अब ये एक्सपोनेंशियली ड्रॉप होगा, ठीक है। तो इस टाइप का नेचर आएगा आपका। एक कफनर में एग्जाम्पल भी है बहुत अच्छा इससे रिलेटेड, वो टैंक के लेवल का मेजरमेंट है और उसमें भी एक पल्स दिया जाता है और पल्स के बाद ये फाइंड आउट किया जाता है कि लेवल टैंक का कैसे चेंज होता है। आप देख लीजिएगा, जो physical examples of first order system है उस वाले चैप्टर में है। तो इसी टाइप का कर्व बनेगा। अब देखिए फ्रेंड्स, टू प्लस माने टू से ज़्यादा टाइम में, मतलब इधर क्या होगा, ये कर्व का नेचर होगा और टू से पहले कर्व का नेचर इस टाइप से होगा। तो जो स्लोप होगा इन दोनों कर्व का टू माइनस का स्लोप इस तरीके से पॉजिटिव आएगा और टू प्लस का स्लोप देखिए निगेटिव आएगा। जैसे टू माइनस का मतलब ना है कि दो पे ही स्लोप निकालना है, मतलब t is equal to two पे दो स्लोप मिलेगा फ्रेंड्स। पहला स्लोप इस वाले कर्व के नेचर की वजह से और दूसरा वाला स्लोप इस वाले कर्व की नेचर की वजह से। तो इस वाले कर्व पे हम स्लोप ड्रॉ करेंगे तो ये देखिए पॉजिटिव आया है, और टू प्लस मतलब टू के बाद वाले कर्व पे हम स्लोप ड्रॉ करेंगे तो निगेटिव आया है। इसीलिए देखिए यहाँ पे माइनस टू पॉइंट फाइव लिखा गया था निगेटिव स्लोप, और टू प्लस पे पूछा गया था। अभी यही टू माइनस पूछता ना फ्रेंड्स, तो आपको क्या करना पड़ता, ये इनपुट नहीं रखना पड़ता, आपको क्या है यूनिट स्टेप चेंज के लिए करना पड़ता, ठीक है। तो चलिए मैं बता देता हूँ कि अगर टू माइनस पूछता तो आपको क्या करना पड़ता। तो वहाँ पे एक्स एस आपका हो जाता वन बाई, नहीं कितना चेंज है, सेवेंटी का चेंज है ना, तो सेवेंटी बाई एस सिंपली। तो ये तो X S seventy by S, तो ये टर्म हमारा आता ही नहीं, ठीक है, ये टर्म आता ही नहीं। तो सिंपली आउटपुट रिस्पॉन्स आपका, सिंपली आउटपुट रिस्पॉन्स आपका ये आ जाता, ठीक है। और ये आ जाता तो हमारा d y by d t निकालिए इस पे, d y by d t कितना हो जाएगा, माइनस सेवेंटी ई के power minus t by tau और बाई टाउ और माइनस माइनस प्लस। तो देखिए ये हमारा पॉजिटिव स्लोप आया, ठीक है। तो ये स्लोप अगर यहाँ पे टू माइनस मिनट होता ना फ्रेंड्स, तो आपका स्लोप ये होता, तो इससे आपको कंपेयर करना होता और आपको टाउ निकालना होता। लेकिन टू प्लस है तो आपको पल्स इनपुट वाला इनपुट रखना पड़ता, ठीक है। सिंपल है कि टू मिनट के बाद अगर जो इनपुट रखेंगे वो हम पल्स इनपुट रखेंगे, और टू मिनट से पहले जो इनपुट रखेंगे हम स्टेप इनपुट रखेंगे, ठीक है। और वो फिजिकली आप समझ भी सकते हैं, वो मैंने काफ़ी एक्सप्लेन कर ही दिया है आपको, ठीक है फ्रेंड्स। ये लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। अब ये क्वेश्चन भी फ्रेंड्स आपको थोड़ा कंफ्यूज कर सकता है, इसको ध्यान से आप लोग पढ़ेंगे और समझेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए T S by L S दिया गया है five, five S plus one point five S plus one, यहाँ पे भी एस है एक, आप करेक्ट कर लीजिए, point five S plus one and point five S point one S plus one, ठीक है। और ये जो ट्रांसफ़र फंक्शन है फ्रेंड्स वो thermal process valve and measuring system का है। तो देखिए ये हमारा एक कंट्रोल सिस्टम डायग्राम बनाया गया है। तो ये प्रोपोर्शनल कंट्रोलर ये अभी बाद में आएगा, अभी अभी के लिए हमें बताया जा रहा है थर्मल प्रोसेस जीपी और वॉल्व जीवी और मेजरिंग एलिमेंट जीएम, ये तीनों का हमारा ट्रांसफ़र फंक्शन यहाँ मल्टीप्लाई करके लिखा गया है। और ये किसके बीच में है, टी एस आउटपुट और एल एस इनपुट है। तो आपको यहाँ पे ये चीज़ समझनी चाहिए कि जब ये तीनों प्रोसेस वॉल्व और मेजरिंग सिस्टम तीनों दे दिया तो जो टी है ना फ्रेंड्स वो ये वाला वेरिएबल होगा, आउटपुट ऑफ मेजर्ड वेरिएबल, और एल एस जो कि वॉल्व में एंटर करेगा, जो कंट्रोल वॉल्व में, वॉल्व में या कंट्रोल वॉल्व में जो एंटर करेगा वो हमारा होगा एल एस, ठीक है। अब कोई डाउट आपको नहीं होगा, यही चीज़ समझ लेंगे अगर आप तो आगे डाउट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे एक कन्फ्यूजन भरा एक इक्वेशन दिया गया था, ठीक है। इनिशियली प्रोपोर्शनल कंट्रोलर और proportional sensitivity K C is used, यहाँ पे एक केसी प्रोपोर्शनल कंट्रोलर यूज किया जाता है। तो कंट्रोलर इक्वेशन कुछ इस तरीके से है कि K C T set minus T S. तो देखिए यहाँ पे जो सिग्नल जाएगा वो कौन सा एरर सिग्नल जाएगा, वो कितने के बराबर होगा, T set minus T, T set minus T, यही तो जाएगा। और जब ये प्रोपोर्शनल कंट्रोलर से बाहर आएगा तो ये कितना हो जाएगा, K C T set minus T, ठीक है, यहाँ पे जो वेरिएबल, और यही एल एस के बराबर होगा ना। तो इसीलिए ये एक बार और आपको कंफर्म कर दिया कि हाँ यहाँ पे जो वेरिएबल है एल एस वो क्या है, इसी को ये बताने के लिए ये इक्वेशन यहाँ पे दिया गया है। अब वैसे अगर आप पहला स्टेटमेंट पढ़ते कि thermal process control valve and measuring element, तो इसी से आप समझ जाते कि ये एल एस है और ये टी है, ठीक है। तो find the value of K C K C max above which close loop will be unstable. तो मैक्सिमम के सी की वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है जिसपे कि अनस्टेबल हो जाए, ठीक है। Can you use this result of close loop response K C K C max to tune the P I D controller? जी हाँ, जिगलर निकॉल में यही तो करता है। यहाँ पे एक केसी कंट्रोलर लगाता है, प्रोपोर्शनल कंट्रोलर, और इस प्रोपोर्शनल कंट्रोलर की वैल्यू को बढ़ाते जाता है, और जब देखता है कि सिस्टम अगर वर्ज ऑफ इंस्टेबिलिटी पे आता है तो वो वाला केसी नोट डाउन कर लेता है और उसी वाली केसी वैल्यू से पीआईडी के कंट्रोलर की ट्यूनिंग किया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है।
तो ये बिल्कुल हम कर सकते हैं और आगे हम करेंगे भी। तो चलिए सबसे पहला काम, अब देखिए ये जो केसी की वैल्यू है ना, ये फ्रेंड्स आप दो मेथड से डिसाइड कर सकते हैं। पहला मेथड जो है वो अगर सारे ट्रांसफ़र फंक्शन अलजेब्रिक फॉर्म में हैं तो आप राउथ टेस्ट का भी यूज कर सकते हैं, है ना। और दूसरा फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स की मदद से भी आप ये केसेस डिसाइड कर सकते हैं। हम यहाँ पे दोनों मेथड इलस्ट्रेट करके आपको दिखा देंगे। तो सबसे पहला काम हमारा ओपन लूप ट्रांसफ़र फंक्शन निकालना है। तो open, open loop transfer function सारे ट्रांसफ़र फंक्शंस का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा K C, G V, G P and G M. और G V, G P, G M हमें दिया गया था फाइव बाई इतना, उसी में बस के सी का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें ओपन लूप ट्रांसफ़र फंक्शन आ गया। अब देखिए क्लोज लूप सिस्टम में कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन हमें फाइंड आउट करना है तो कितना हो जाएगा one plus G O L is equal to zero. तो one plus G O L हमने जीरो किया तो ये हमारा अलजेब्रिक इक्वेशन बन के आया। अब हम राउथ टेस्ट करेंगे तो हम राउथ एरे बनाएंगे, पॉइंट टू फाइव यहाँ लिख दिया, फिर एक गैप करके point five, five point six लिख दिया, फिर ये वाला कोफिशिएंट थ्री पॉइंट जीरो फाइव और फिर ये वाला यहाँ पे फाइव के सी प्लस वन। इसको फाइंड आउट करने के लिए हमने ये मल्टीप्लाई करके ये सब्सट्रैक्ट किया इसका मल्टीप्लिकेशन और थ्री पॉइंट फाइव से डिवाइड कर दिया। और ये वाला एलिमेंट क्या, चूँकि ये सब यहाँ यहाँ जो थर्ड एलिमेंट है वो जीरो है तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा। और ये एलिमेंट फाइंड आउट करने के लिए इससे मल्टीप्लाई करके माइनस जीरो और इसी से डिवाइड कर दिए तो हमारा five K C plus one simply यहाँ पे आ गया। ठीक है, अब देखिए अगर system of verge of instability पे है तो ये देखिए थर्ड ऑर्डर का पानी पॉलिनोमियल है तो थर्ड रो का फर्स्ट एलिमेंट जीरो होना चाहिए। ये आपने राउथ क्राइटेरिया में पढ़ा भी होगा कि वर्ज ऑफ इंस्टेबिलिटी में ये हमारा जीरो होना चाहिए, तो हमने जीरो कर दिया। या सिंपली जीरो नहीं अगर भी करेंगे तो आप ये भी लिख सकते हैं कि five point six minus point two five upon three point zero five five K C plus one should be greater than zero for stable system. तो यहाँ से आपको मिलेगा K C should be less than thirteen point four six four. Thirteen point four six four से जब के सी लेस रहेगा तब सिस्टम स्टेबल होगा। तो वर्ज ऑफ इंस्टेबिलिटी किस पे होगी, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ के सी। तो मैक्सिमम वैल्यू ऑफ के सी कितनी आ जाएगी, K C max is thirteen point four six four.
ठीक है, अब ये सेम चीज़ हम फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स का एनालिसिस करके भी फाइंड आउट कर सकते हैं। उसमें हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी निकालना पड़ेगा। क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए हमें सबसे पहले फेज लैग लिखना है। तो हमने फेज लैग चूंकि थ्री सिस्टम इन सीरीज में है और तीनों फर्स्ट ऑर्डर हैं, तो ये तीनों ऐड हो जाएगा। और at cross over frequency phi जो होता होगा कितना होगा, माइनस वन एट्टी, तो इसलिए यहाँ पे माइनस पाई लिखा गया है। अब माइनस वाले टर्म सब एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो pi is equal to tan inverse five omega, tan inverse point one omega, tan inverse point five omega. ठीक है, तो tan inverse A plus tan inverse B कितना हो जाएगा, A plus B one minus A B. तो इन दोनों के एडिशन हमने यहाँ पे लिख दिया और ये वाला अभी भी बच गया है हमारा tan inverse point five omega. Next time हम इसमें ए बी वाले फॉर्मूले को यूज कर देंगे, तो यहाँ पे टेन इनवर्स ये एक बड़ा सा इक्वेशन बन के आया। ठीक है, अब हम टेन ले लेंगे तो टेन पाई कितना होता है फ्रेंड्स, जीरो होता है। तो टेन पाई को जीरो करेंगे तो ये हमारा एक इक्वेशन बन के आएगा और यहाँ से सॉल्व करेंगे तो हमारा ओमेगा 4.7328 आएगा। तो क्रॉस ओवर फ्रिक्वेंसी हमें पता चल गई, तो हमें amplitude ratio at cross over frequency निकालना पड़ेगा। अब थ्री सिस्टम इन सीरीज में है तो फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम में है तो सबका मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, टाउ वन ओमेगा का whole square, tau two omega का whole square, tau three omega का होल स्क्वायर और प्लस वन प्लस वन तो सब सब में रहेगा ही। और जो फाइव के सी था वो न्यूमरेटर में वैसा के ही वैसा पड़ा रहेगा। अच्छा देखिए अब क्या करेंगे, अगर verge of instability frequency response में कब आती है, जब ओमेगा क्रॉस ओवर पे, मतलब क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी पे एम्पलीट्यूड रेशियो वन हो, तब जाके फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स में वर्ज ऑफ इनस्टेबिलिटी होती है। तो अब हम इस amplitude ratio at cross over frequency को वन करेंगे तो यहाँ से हमारा केसी देखिए थर्टीन पॉइंट फोर फोर आ गया और राउथ टेस्ट का भी यूज करके हमें थर्टीन पॉइंट फोर सिक्स। तो इस तरीके से प्रूफ ये भी हो गया कि आपका कोई भी मेथड आप यूज कर सकते हैं, फ्रीक्वेंसी का मेथड या फिर राउथ का मेथड। हाँ, लेकिन एक बात ध्यान देने वाली है कि राउथ टेस्ट आप तभी यूज कर सकते हैं जब ओपन, जब कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन अलजेब्रिक फॉर्म में है। तो इस क्वेश्चन में हमें फॉर्चुनेटली अलजेब्रिक फॉर्म में ही है हमारा कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, इसलिए राउथ टेस्ट का हम यूज कर सकते हैं। अब देखिए हमें अब प्रोपोर्शनल कंट्रोलर यहाँ पे ना चाह के हमें क्या करना है, पीआईडी कंट्रोलर यहाँ पे लगाना है, तो उसकी ट्यूनिंग करनी है, तो उसको हम जिगलर निकॉल मेथड से करेंगे। तो जिगलर निकॉल मेथड में क्या किया जाता है कि यही जो अल्टीमेट प्रोपोर्शनल कंट्रोलर की वैल्यू आई के सी यू, उसी को हमने सेम है के सी, इसको के सी मैक्स लिखिए यहाँ पे, ठीक है, वही के सी मैक्स या के सी अल्टीमेट, तो इसको के सी यू मैंने लिखा है, ठीक है, इसकी वैल्यू निकाल ली है। और एक हमें अल्टीमेट टाइम पीरियड भी निकालना पड़ेगा। अल्टीमेट टाइम पीरियड किस के बेसिस पे निकलेगा, हमें क्रॉस ओवर फ्रिक्वेंसी के बेसिस पे मिलेगा। वो कितना होता है, two pi by omega cross over. तो हमें यहाँ से पी यू की वैल्यू मिल गई वन पॉइंट थ्री टू सेवन। अब पी आई डी कंट्रोलर का हमें ट्यूनिंग करना है, तो जो प्रोपोर्शनल कंट्रोलर लगाते हैं वो point six times of ultimate proportional gain होता है। तो ये हमारा आ गया एट पॉइंट जीरो सिक्स फोर। और टाउ आई ये पी यू बाई टू होता है, पी यू बाई टू किया तो हमें टाउ आई भी मिल गया। टाउ डी निकालना है तो पी यू बाई एट कर दिया, तो यहाँ से तीनों वैल्यूज़ हमें पता चल गई फ्रेंड्स, ठीक है। और इस तरीके से हमारा पीआईडी कंट्रोलर भी ट्यून हो गया फ्रेंड। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, इसलिए मैंने दोनों तरीके से बताया गया। यहाँ आपको थोड़ा टी एस एल एस में उलझाने की कोशिश की गई और यहाँ पे थोड़ा क्लैरिफाई भी किया गया कि ये एल एस है क्या। बस ये, ये इन्फॉर्मेशन और ये इन्फॉर्मेशन दिया गया था कि आप ओपन लूप ट्रांसफ़र फंक्शन निकाल लें। एक बार जब ओपन लूप ट्रांसफ़र फंक्शन आ जाता है फ्रेंड्स, तो आप या तो फ्रिक्वेंसी का मेथड का यूज करिए या फिर राउथ टेस्ट का यूज करिए, आप अल्टीमेट प्रोपोर्शनल गेन डिजाइन कर सकते हैं। और एक बार अल्टीमेट प्रोपोर्शनल गेन आ गया तो जिगलर निकॉल मेथड से हम पीआईडी कंट्रोलर की ट्यूनिंग भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thanks for watching friends, thanks for learning, good bye, take care.